Hey friends, welcome to Origins e-Shala और आज के इस वीडियो में I'll be talking about a new topic that is bipolar non-saturated logic families. तो राइट right, हमने लास्ट लेक्चर में ये पढ़ा था बट हमने देखा था एक लॉजिक फैमिली तो एक और लॉजिक फैमिली होती है जो Non Saturated Logic families की कैटेगरी को बिलोंग करती है and that is Emitter Coupled Logic. तो Emitter Coupled Logic अब अलग क्या होता है, इसमें स्पेशल क्या होता है, ये सब हम देख लेते हैं। तो सबसे पहले Emitter Coupled Logic में ना अगर आप देखेंगे तो वेरी फर्स्ट पॉइंट इसकी ये Non Saturated transistor type को बिलोंग करता है। तो इसका मतलब क्या निकालेंगे हम, यानी ये भी cut off to active region के बीच में ही ट्रैवल करेगा और इसमें सैचुरेशन रीजन में एंट्रेंस नहीं हो पाता है। तो यहाँ पे जो प्रोपगेशन डिले है वो सिस्टम के अंदर कम होता है। अब यहाँ पे ना ये सर्किट भी बहुत स्पेशल होती है ECL की। तो यहाँ पे देखिए ये जो सर्किट है, जैसे कि इसका नाम है Emitter Coupled Logic। अब कपलिंग का मतलब ज्वाइन करना होता है और यहाँ पे लिखा है Emitter Coupled, तो यहाँ पे हम किसको ज्वाइन करने वाले हैं, एमिटर को। तो यहाँ पे इसका जो बेसिक डायग्राम है, यानी अगर आप ECL का बेसिक डायग्राम उठाते हैं तो ये वाली सर्किट होती है और इसे हम डिफरेंशियल सर्किट बोलते हैं, differential amplifier की ये सर्किट है। तो यहाँ पे अगर आप नोटिस करेंगे जो ट्रांजिस्टर Q1 और ट्रांजिस्टर Q2 है, इनके जो ट्रांजिस्टर के एमिटर वाला पार्ट है, यानी यहाँ से जो एरो निकल रही है ये दोनों एमिटर वाला पार्ट है, इन्हें हमने एक साथ ज्वाइन किया है और फिर ग्राउंड की तरफ दिया है। So this particular thing is known as coupling, इसे कपलिंग कहते हैं। इसी वजह से इस सर्किट का नाम Emitter Coupled Logic कहा जाता है। तो अगर आप कोई भी इसमें गेट निकालते हैं जैसे एंड गेट और गेट, तो इतना डायग्राम आपको हमेशा देखने मिलेगा और बाकी के जो ट्रांजिस्टर्स ऐड करके मॉडिफिकेशन करेंगे उससे आपका कोई भी गेट फॉर्म होता है। अब यहाँ पे अगर आप जैसे नोटिस करेंगे कि ये मैंने कहा कि कट ऑफ और एक्टिव रीजन के बीच में काम करता है, तो यहाँ पे टर्न ऑफ और टर्न ऑन टाइम काफी कम होता है। बट स्पेशलिटी क्या होती है पता है ECL की, इसका जो प्रोपगेशन डिले है वो सारे लॉजिक फैमिलीज में सबसे कम है, यानी वन नैनो सेकेंड का इसका प्रोपगेशन डिले है। It means ये सबसे फास्टेस्ट लॉजिक फैमिली है। तो जहां पे हमें हाई स्पीड इक्विपमेंट्स की ज़रूरत है, सर्किट्स में ट्रांजिस्टर्स की ज़रूरत है, वहाँ पे हम ECL use करते हैं। पर इसका एक नुकसान भी होता है, that is कि इसमें पावर डिसिपेशन ज़्यादा होता है। अब ये पावर डिसिपेशन ज़्यादा क्यों हो रहा है, सिंस ये पूरा का पूरा circuit cut off to active region में बहुत स्पीड में ट्रांसफर होता है, यहाँ पे पावर डिसिपेशन हीट जनरेशन की वजह से होता है, तो इस वजह से इसके अंदर पावर डिसिपेशन ज्यादा होता है, बट इसकी स्पीड अच्छी है। तो आपको कहाँ पे भी कॉम्प्रोमाइज करना हो कि आपको क्या चाहिए, वो हमेशा चूज करना होता है कि अगर आपको बहुत ज्यादा स्पीड होती है then you have to manage with the power dissipation part, कि आपको पावर डिसिपेशन मैनेज करने के लिए शायद सिंक ऐड करनी पड़ेगी सर्किट में या ओपन उसको एटमॉस्फेयर देना पड़ेगा ताकि उसके अंदर हीट ट्रांसफर जल्दी हो सके।
अब ECL की जो सर्किट होती है इसमें एक और फायदा हम देखते हैं। तो यहाँ पे हम लोग डिस्कस करने वाले हैं ECL inverter की सर्किट। तो ये सर्किट क्या है, एक्चुअल में जो हमने देखी थी वही सर्किट है। ये देखिए इतना पार्ट अगर आप नोटिस करेंगे ये वही है, बस इसमें हमने दो ट्रांजिस्टर्स और ऐड किए हैं। तो जैसे मैंने कहा था कि आपका जो ECL circuit है उसके अंदर आप कोई भी सर्किट ले लीजिए, कोई भी गेट ले लीजिए, इतना पार्ट आपको हमेशा देखने मिलेगा differential amplifier का, एंड then आगे कुछ भी चेंजेस किए जा सकते हैं। अब इस सर्किट में मैं फायदे की बात कर रही थी, तो यहाँ पे एक फायदा ये होता है कि इसके अंदर सर्किट की नॉइस इम्यूनिटी बहुत ज्यादा है, यानी यहाँ पे नॉइस एंट्री काफी कम होती है, इसमें नॉइस के फ्लक्चुएशंस बहुत कम देखने मिलते हैं। इसका रीजन क्या है? इसका रीजन है ये पर्टिकुलर कपलिंग के बाद ये जो रेजिस्टर लगाया गया है ये, तो होता क्या है एक्चुअली पूरी सर्किट में ना करंट अगर आप जनरली देखते हैं तो हर एक पार्ट में करंट अलग-अलग ट्रांसफर हो रहा होता है, अलग-अलग उसकी वैल्यू आ रही होती है। बट इन ECL यहाँ पे जो करंट है, जो फ्लक्चुएशन है करंट के अंदर, वो बहुत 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 कम है as compare to CMOS, as compare to TTL, as compare to any other family. तो यहाँ पे जो फ्लक्चुएशन कम होती है ना, इसके वजह से क्या होता है, यहाँ पे नॉइस को एंटर होने का चांस ही नहीं मिलता। तो यहाँ पे अगर नॉइस एंटर ही नहीं हो पाएगी तो फ्लक्चुएशन नॉइस की देखने ही नहीं मिलेगी। तो यहाँ पे ये जो रेजिस्टर है ये actually constant current drawing source की तरह काम करता है, यानी ये एक रेजिस्टर और इस कपलिंग की वजह से यहाँ पे करंट जो है वो कांस्टेंट रहता है और यहाँ पे नॉइस एंटर नहीं हो पाती। और यहाँ पे एक फायदा ये है, जहाँ पे नॉइस नहीं है वहाँ पे सर्किट का जो वर्किंग है वो स्टेबल होता है, और उसके अंदर आपको बोलते हैं जहाँ पे एकदम एक्यूरेट आउटपुट चाहिए उसके लिए ECL बेस्ट है। अब मैं यहाँ पे आपको एक और इंपॉर्टेंट चीज बताती हूँ, that is the working of ECL। तो ये जैसे मैंने कहा ये inverter है, यानी मैं साधारण भाषा में कहूँ तो NOT gate की सर्किट है, जहां पे आप वन इनपुट देंगे आउटपुट में जीरो आएगा, या इनपुट में जीरो देंगे तो आउटपुट में वन आएगा। अब अगर आप इस सर्किट को ध्यान से देखेंगे ये हमारी नॉर्मल सर्किट से थोड़ी सी अलग है। थोड़ी सी अलग इसलिए है क्योंकि इसके ऊपर देखेंगे तो यहाँ पे वीसीसी में वोल्टेज जीरो है। अब आप नॉर्मल सर्किट में अगर देखते हैं यूजुअली ऊपर पॉजिटिव वोल्टेज होता है और नीचे ग्राउंड होता है। यहाँ पे ऊपर पॉजिटिव वोल्टेज है एंड जो नीचे की यानी जो हमारी वीई की, की लाइन है जो ग्राउंड को रिप्रेजेंट करती है वहां पे माइनस फाइव पॉइंट टू वोल्ट है। तो ये चल क्या रहा है यहाँ पे? एक्चुअली ये सर्किट गलत बना दी है मैंने, ये सर्किट का वर्किंग गलत है? नहीं, ये सर्किट राइट है, पर इसका जो मेथडोलॉजी है वर्किंग का वो इस तरह से बनाया गया है। अब यहाँ पे आपको है ना बेसिक इलेक्ट्रिकल सर्किट का मैं वर्किंग समझा देती हूँ कि अगर कोई भी सर्किट को हमें ऑपरेट करवाना है तो उसमें वोल्टेज ड्रॉप होना चाहिए, यानी from higher voltage to lower voltage, voltage के ट्रैवल, इलेक्ट्रॉन्स को ट्रैवल करने का पाथ मिलना चाहिए। तो इसका इस चीज से क्या ताल्लुक है? ताल्लुक ये है, अगर आपने बेसिक मैथ्स में कभी ध्यान दिया होगा अगर आप जीरो से नीचे की कोई वैल्यू लेते हैं तो जीरो से नीचे वैल्यूज होती है सबसे पहले, यस होती है, माइनस नंबर्स होते हैं, माइनस इन्फिनिटी तक होते हैं। तो अगर मैं बोलूँ माइनस वन और जीरो में बड़ा कौन है, तो जीरो बड़ा है। तो सिमिलरली अगर आप इस सर्किट में कंपेयर करेंगे, ऊपर जीरो है और नीचे माइनस फाइव पॉइंट टू वोल्ट है, यानी अगर मैं उस मेथोडोलॉजी से कंपेयर करूँ ना तो zero volt is greater than minus five point two volt. तो यहाँ पे वोल्टेज ड्रॉप का कंसेप्ट लगेगा, ऑब्वियसली लगेगा। यहाँ से हायर पोटेंशियल से हमारी सर्किट लोअर पोटेंशियल पे ट्रैवल करेगी। तो ये कंसेप्ट होता है ECL के अंदर। अब ECL सिर्फ ऐसे ही काम करती है नहीं, इसमें पॉजिटिव वोल्टेजेस भी यूज किए जाते हैं, बट वो अलग सर्किट बनती है। यहाँ पे ये जो सर्किट है ये नेगेटिव वोल्टेजेस में इसलिए पढ़ी जाती है क्योंकि जो आप जनरल सर्किट देखते हैं उसके अंदर ये डायग्राम अलग होता है, तो ये समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ पे इन और आउट वोल्ट यानी जो हमारा जीरो वोल्ट है और लॉजिक वन है उसके लिए क्या ध्यान रखना है, तो ये तो मैंने बता दिया कि चलिए पोटेंशियल ड्रॉप हो रहा है zero to minus five point two, पर इनपुट वोल्टेजेस में क्या होता है, अगर आपको लॉजिक वन या जीरो लेना है तो जो आपका लॉजिक वन और लॉजिक जीरो है उसके वोल्टेजेस, लॉजिक जीरो के लिए माइनस वन पॉइंट सेवन वोल्ट होता है और लॉजिक वन के लिए माइनस जीरो पॉइंट एट या जीरो पॉइंट नाइन वोल्ट होता है। तो अगर अगेन यहाँ पे वही कंसेप्ट है, minus one point seven volt is less than minus zero point eight and zero point one nine volt. ऐसा क्यों? जैसे मैंने कहा कि जीरो के अगर आप कंपेयर करेंगे तो जीरो से अगर आप मूवमेंट दे रहे हैं तो जीरो पॉइंट एट जो है वो माइनस वन पॉइंट सेवन से पहले आता है, तो zero point eight is greater than minus one point seven volt. तो ये लॉजिक वन का काम करेगा और ये लॉजिक जीरो। अब यहाँ पे वर्किंग कैसे होगा, बिल्कुल नॉर्मल ट्रांजिस्टर में जो हम लोग पढ़ते हैं वैसा ही होगा। तो यहाँ पे सपोज सबसे पहले मैं लॉजिक जीरो देती हूँ, तो अगर आप कोई नॉर्मल ट्रांजिस्टर को लॉजिक जीरो देते हैं यानी बेस में आप करंट को रोक दे रहे हैं या रिवर्स बायस आप दे रहे हैं ऐसा अज्यूम करेंगे तो क्या होगा, ये ट्रांजिस्टर फॉर टाइम बीइंग यानी उस पर्टिकुलर टाइम के लिए जब आपने इसको लॉजिक जीरो दिया है कंडक्ट करना बंद कर देगा। तो यहाँ पे भी वही होगा, ये कंडक्ट करना बंद कर देगा। अब अगर ये कंडक्ट नहीं करेगा तो ये जो वोल्टेज ऊपर से आ रहा है ना, इसको नीचे जाने का रास्ता मिलेगा क्या? नहीं मिलेगा। तो ये जो वोल्टेज है यहाँ पे अवेलेबल होगा कलेक्टर पार्ट पे। अब यहाँ पे हमने बाहर के साइड में एक एक्स्ट्रा ट्रांजिस्टर लगाया है, तो हम लोग यहाँ से डायरेक्ट आउटपुट ले सकते थे, आप डायरेक्ट आउटपुट ले सकते थे, बट प्रॉब्लम ये होती कि वहां पे जो वोल्टेज फ्लक्चुएशन है वो ज्यादा होता है, यानी इनपुट के कंपेयर में आउटपुट में कुछ अलग ही वोल्टेज मिलता है। यूजली ECL में ये एक प्रॉब्लम होती है, तो उसको मैनेज करने के लिए जो भी हमारी आउटपुट पिन्स होती है वहां पे हम लोग एक एक्स्ट्रा एमीटर लगाया जाता है जिसे हम लोग एमीटर फॉलोअर बोलते हैं।
Emitter फॉलोअर क्यों? क्योंकि यहाँ पे ये जो आउटपुट है ना, देखिए एमिटर वाले पार्ट से ले रहे हैं। तो यहाँ पे अगर आप नोटिस करेंगे ना, अगर मैं इसको लॉजिक जीरो दूंगी तो आउटपुट में मेरा क्या आएगा, तो that is logic one. तो यहाँ पे सिंस मैंने जैसे कहा कि अगर ये ट्रांजिस्टर बंद है तो इस पार्ट में क्या होगा, मेरा जो ट्रांजिस्टर वाला पार्ट है पूरा वोल्टेज यहाँ पे आएगा और ये ऑन हो जाएगा। ये ट्रांजिस्टर अगर ऑन होगा तो मुझे इसके आउटपुट में लॉजिक वन मिलेगा। अब एक और चीज जो इंपॉर्टेंट है, सिर्फ इसमें एक ही आउटपुट आ रहा है नहीं, यहाँ पे ना आपके ECL में एक और आपको फायदा देखने मिलता है, that is यहाँ पे दो आउटपुट मिलेंगे आपको। तो दो आउटपुट क्या है, एक है ये लॉजिक वन, दूसरा आपको Q2 पे ध्यान देना है। तो अगर आप देखेंगे ना Q2 पे हमने VBB minus one point three two voltage fix रखा है, तो यहाँ पे ये वोल्टेज की वजह से होता क्या है, अब अगर आप यहाँ पे कंपेयर करेंगे तो माइनस वन पॉइंट सेवन या माइनस वन पॉइंट थ्री में से बड़ा कौन है, माइनस वन पॉइंट थ्री टू बड़ा है। अगेन जैसे मैंने कहा था नजदीक कौन है जीरो के, तो यहाँ पे माइनस वन पॉइंट थ्री टू अगर बड़ा है तो ये पर्टिकुलर ट्रांजिस्टर ऑन हो जा रहा है ना, तो इसका पूरा वोल्टेज कहाँ जा रहा है, ग्राउंड में जा रहा है, पर ये कंडक्ट नहीं कर रहा था। तो यहाँ पे क्या होता है, इस ट्रांजिस्टर की वजह से हमें लॉजिक वन मिलेगा, बट अगर आप Q2 को देखेंगे ना, ये ट्रांजिस्टर ऑन था तो पूरा पावर ग्राउंड हो गया, तो यहाँ पे कोई भी वोल्टेज अवेलेबल नहीं होगा, इसलिए इस लाइन पे हमें लॉजिक जीरो मिलेगा। अब इससे होता क्या है, आपको दो कॉम्प्लीमेंट्री आउटपुट मिलते हैं, यानी एक आपको जो inverter वाला पार्ट था वो, और एक जो आपने दिया था वो वैसे के वैसे, जिसे हम बफर बोलते हैं। तो यहाँ पे आप लोग इसे differential amplifier बोलते हैं ना, हम लोग इस सर्किट को हमेशा differential amplifier बोलते हैं। इस सर्किट का मतलब क्या है, यहाँ पे जब भी आप आउटपुट निकालेंगे आपको हमेशा दो आउटपुट मिलेंगे और वो दोनों कंपलसरी कॉम्प्लीमेंट होंगे। That is why it is known as differential amplifier, यानी कॉम्प्लीमेंटिंग आउटपुट देगा। तो यहाँ पे देख लीजिए, एक लॉजिक वन आया है और एक लॉजिक जीरो आया है। तो क्या ये सिर्फ इसी गेट में एप्लीकेबल है? नहीं, ये सारे गेट्स में एप्लीकेबल है। यानी सपोज अगर आप और गेट की सर्किट ECL में बना रहे हैं तो आपको उसी के साथ नॉर अपने आप मिल जाता है। अगर आप एंड बना रहे हैं तो नैंड भी आपको अपने आप मिल जाएगा। तो इस तरह से इसका थर्ड बेनिफिट क्या है ECL का, कि आपको दो दो सर्किट एक साथ मिलती है, यानी एंड गेट भी मिल गया, नैंड गेट भी मिल गया, तो आपको दो अलग चिप लाने की जरूरत नहीं पड़ती। तो अगर आपको ऐसी कोई सर्किट डेवलप करनी है जहां पे आपको दोनों ही चीजें चाहिए, एंड वाला फॉर्मेशन एंड नैंड वाला फॉर्मेशन, या फिर और वाला फॉर्मेशन एंड नॉर वाला फॉर्मेशन, तो आप एक ECL की चिप लाएंगे, आपको दोनों ही चीजें एक में ही मिल जाएगी। तो ये अगेन इसका एक बेनिफिट होता है। अब यहाँ पे देखिए सेकेंड इनपुट पुट करते हैं हम लोग, तो जैसे मैंने कहा लॉजिक वन देते हैं माइनस जीरो पॉइंट एट वोल्ट, तो अगर मैंने इसको लॉजिक वन दिया तो ये ट्रांजिस्टर ऑन हो गया। अब अगर आप इसको अगेन इससे कंपेयर करेंगे ना तो this is greater, तो ये बंदा बंद हो जाएगा, तो ये ट्रांजिस्टर बंद है और ये ट्रांजिस्टर ऑन है।
अगर आप देखेंगे इसको अगर लॉजिक वन दिया है मैंने, तो इसको लॉजिक वन अगर मैं दूंगी तो ये पूरा जो वोल्टेज है पूरा ग्राउंड में ड्रॉप होगा, तो Q3 में मुझे आउटपुट में क्या मिलना चाहिए? ऑब्वियसली लॉजिक जीरो, बिकॉज हमने पूरे ट्रांजिस्टर को ऑन कर दिया है। अब सिंस ट्रांजिस्टर Q2 ऑफ था तो ये पूरा जो वोल्टेज है इसको नीचे जाने का तो रास्ता ही नहीं मिलेगा, ये यहाँ पे आएगा और हमें यहाँ पे क्या मिल जाएगा, लॉजिक वन। तो ये इस तरह से सर्किट काम करती है और ये बेसिकली ECL की inverter सर्किट है। तो यहाँ पे आपको अगेन मैं आपको वापस एक बार रिवाइज करवा देती हूँ हमने क्या क्या देखा। इस सर्किट में ये वाला जो पार्ट है इसे हम लोग Emitter Coupled Logic बोलते हैं, बिकॉज यहाँ पे ECL में हम लोग दोनों ही एमिटर को एक साथ शॉर्ट करके फिर देते हैं, तो this is why it is known as ECL emitter coupled logic. दूसरा, यहाँ पे हमारे जो वोल्टेजेस है वो रेगुलर वोल्टेजेस से अलग चलते हैं, ऊपर जीरो वोल्ट है और नीचे माइनस फाइव पॉइंट टू वोल्ट है, यानी कंसेप्ट वही है पोटेंशियल ड्रॉप का, तो higher voltage to lower potential drop होगा। इनपुट में हमारे दो वोल्टेजेस होते हैं, तो that is minus one point seven logic zero के लिए और minus zero point eight to minus zero point nine logic one के लिए। इस सर्किट में जब आप आउटपुट लेते हैं वी सी वन और वी सी टू से, तो output as compare to input proper नहीं होता, उसे बैलेंस करने के लिए हमें Q3 और Q4 लगाना पड़ता है, जिसे हम एमिटर फॉलोअर सर्किट्स बोलते हैं। अब last and least important point जो आपको हमेशा याद रहना चाहिए कि यहाँ पे आपको दोनों आउटपुट मिलेंगे। क्या अगर आप और गेट बना रहे हैं तो नॉर गेट भी मिलेगा, एंड बना रहे हैं तो नैंड गेट भी मिलेगा। तो यहाँ पे इस पर्टिकुलर चीज को हम कॉम्प्लीमेंटिंग सर्किट बोलते हैं और इसी वजह से ECL को differential amplifier कहा जाता है, क्योंकि ये कॉम्प्लीमेंटिंग आउटपुट देता है। तो आई होप ये सारे पॉइंट्स आपको याद रहेंगे। अगर आप कोई भी बेसिक ECL के बारे में अगर आपको कोई इन्फॉर्मेशन देनी है या अगर आपको कोई सवाल पूछ रहा है, आपको इतना नॉलेज होना चाहिए, इतने में तो आपको कोई भी जीनियस समझेगा कि भाई इसे ECL के बारे में सब कुछ पता है। तो आई होप आपको ECL वर्किंग समझ आ गई होगी। इसी के साथ अगर आप इसी तरह के नए नए वीडियोस देखना चाहते हैं तो don't forget to subscribe our channel और thank you for watching this video. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ हमारे वीडियो को एक लाइक ज़रूर दे दीजिएगा और किसी भी इंफॉर्मेशन को अगर आप शेयर करते हैं तो ज्ञान बढ़ता है। तो अगर आपको लगता है ये वीडियो अच्छा था और किसी को हेल्प हो सकती है तो प्लीज़ इसे शेयर कर दीजिएगा। एंड अगर आपको लगता है कि ऐसा कोई टॉपिक है जो आप समझना चाहते हैं तो आप कमेंट सेक्शन में मुझे डेफिनेटली पूछ सकते हैं। और अगर आप Digital electronics से रिलेटेड बुक्स डाउनलोड करना चाहते हैं तो हमारे ब्लॉग पे अवेलेबल है इसकी लिंक्स, तो आप वहां पे जाइए और वहां से आप लिंक्स ले सकते हैं। Till then bye bye and don't forget to subscribe our channel. I will see you in the next lecture.